आईपीएल 2021 में रविवार को दूसरे डबल हेडर मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स के सामने सनराइजर्स हैदराबाद की चुनौती होगी। हैदराबाद की टीम को इस सीजन में अब तक सिर्फ एक मैच में जीत मिली है। वहीं दिल्ली कैपिटल्स ने चार मैच में तीन में जीत हासिल की है। आंकड़ों के लिहाज से देखें तो सनराइजर्स हैदराबाद का पलड़ा ही भारी नजर आता है। हेड टू हेड मुकाबले की बात करें तो दोनों टीमों के बीच अब तक कुल 18 मैच खेले गए हैं। 11 मैच हैदराबाद ने जीते हैं, जबकि सात मैच में दिल्ली कैपिटल्स को जीत मिली है। पिछले सीजन में दोनों टीमों के बीच तीन मैच खेले गए थे, दो मैच सनराइजर्स हैदराबाद ने जीते थे। हैदराबाद की टीम की ताकत उसकी गेंदबाजी है। भुवनेश्वर कुमार, राशिद खान, खलील अहमद ने अब तक हुए मुकाबले में प्रभावित किया है। वहीं केन विलियमसन के प्लेइंग इलेवन में आ जाने से बल्लेबाजी भी मजबूत हुई है। टीम में David Warner, Jonny Bairstow, Kane Williamson, Kedar Jadhav और विजय शंकर भी मौजूद हैं। पिछले मैच में हैदराबाद ने पंजाब को नौ विकेट से हराया था। वहीं दिल्ली कैपिटल्स की बात करें तो दिल्ली में शिखर धवन फॉर्म में है। गेंदबाजी में आवेश खान, अश्विन और अमित मिश्रा का जलवा देखने को मिल रहा है। इसके अलावा टीम में हेटमायर, स्टोइनिस, स्टीव स्मिथ और कगिसो रबाडा जैसे विदेशी खिलाड़ी हैं। टीम के कप्तान ऋषभ पंत भी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं। संभावित प्लेइंग इलेवन की बात करें तो हैदराबाद की टीम में Warner, Bairstow, Kane Williamson, Virat Singh, Vijay Shankar, Abhishek Sharma, Kedar Jadhav, Rashid Khan, Bhuvneshwar Kumar, Siddharth Kaul और खलील अहमद को प्लेइंग इलेवन में शामिल किया जा सकता है। वहीं दिल्ली कैपिटल्स की बात करें तो Prithvi Shaw, Shikhar Dhawan, Steve Smith, Marcus Stoinis, Rishabh Pant, Shimron Hetmyer, Lalit Yadav, Kagiso Rabada, R Ashwin, Amit Mishra और आवेश खान प्लेइंग इलेवन का हिस्सा हो सकते हैं। खेल जगत और अन्य लेटेस्ट खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।